इसकी एक पत्ती 90 साल तक बुढ़ापा नहीं आने देती, सफेद बालों को फिर से काला बना देती है। जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, कंधे, कमर और हाथ के दर्द को खत्म करके, डायबिटीज का इलाज करके, कोलेस्ट्रॉल को सही करके आपको हार्ट ब्लॉकेज जैसी परेशानियों से बचाती है और आपके पूरे शरीर को निरोगी बनाने का काम करती है। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताने वाले हैं जो दिखने में हमारे चारों तरफ कहीं भी मिल जाता है, मगर इसके गुण ना मालूम होने के कारण इसको हम खरपतवार समझकर उखाड़ कर फेंक देते हैं। मगर ये साधारण सा दिखने वाला पौधा कैंसर से लेकर डायबिटीज तक और डायबिटीज से लेकर दिल तक बहुत अधिक फायदेमंद है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इस पौधे के बारे में। दोस्तों इस पौधे का नाम है सदाबहार। इसको सदाबहार इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये 12 महीने पूरे वर्ष इस पर फूल आते हैं, इसलिए इसको बारहमासी के नाम से भी जाना जाता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं सदाबहार के प्रयोगों के बारे में। कैंसर रोग के लिए सदाबहार की पत्तियों में दो एल्कलॉइड पाए जाते हैं। एलोपैथी में इन दोनों के नाम पर इंजेक्शन भी आते हैं जो मुख्यतः कैंसर के रोगियों को दिए जाते हैं। ये कैंसर के कीमोथेरेपी के साथ साथ में दिया जाता है। कैंसर के रोगियों को इसकी पत्तियों की चटनी बनाकर नियमित दीजिए और अगर रोगी इस हालत में है जिसमें वो कुछ खा पी ना सके तो इसका रस निकाल कर दीजिए। ध्यान रहे ये सुबह खाली पेट ही देना है, शौच जाने के बाद। डायबिटीज के रोग में सदाबहार के प्रयोग। दोस्तों सदाबहार के पूरे पौधे में लगभग 150 प्रकार के एल्कलॉइड पाए जाते हैं जिनका हाइपोग्लाइसेमिक इफेक्ट होता है। ये इफेक्ट रक्त में शुगर के लेवल को कम करने के लिए बेहद अधिक चमत्कारी है। ये एल्कलॉइड पैनक्रियाज के बीटा सेल्स को शक्ति प्रदान करता है, जिससे पैनक्रियाज सही मात्रा में इंसुलिन निकालने लगती है। इंसुलिन ही वो हार्मोन है जो ब्लड में शुगर की मात्रा को संतुलित करके रखता है, इसलिए ये दोनों प्रकार के शुगर में बहुत अधिक फायदेमंद है। डायबिटीज में इस पौधे के फूल, पत्ते, टहनी आदि का रस भी पिया जा सकता है। इसकी चटनी बनाकर भी खाया जा सकता है। इसके 5 पत्ते एक गिलास पानी में भिगोकर रख दीजिए और सुबह खाली पेट शौच जाने के बाद इस पानी को पी लीजिए और इन पत्तों की चटनी बनाकर खा लीजिए। ये इसको लेने का सबसे बेस्ट तरीका है। और उसके 10 दिन के बाद अपने ब्लड शुगर लेवल को आप चेक कराइए, वो बिल्कुल आपको नॉर्मल मिलेगा। हाई ब्लड प्रेशर में सदाबहार के पत्तों से इलाज। सदाबहार की जड़ में ऐसे अल्कलॉइड पाए जाते हैं जो कि एंटी हाइपरटेंसिव होते हैं। ये उच्च रक्तचाप के लिए अत्यंत प्रभावशाली हैं। इसकी जड़ को साफ करके सुबह चबा चबा कर खा लीजिए या फिर दातुन की तरह चबा चबा कर इसका रस पीते रहिए और बाद में इसके अवशेष को फेंक दीजिए। इसके साथ में आप सर्पगंधा की जड़ को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों को मिलाकर लेने से आपको और भी बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। हार्ट ब्लॉकेज और कोलेस्ट्रॉल को सही करने के लिए। दोस्तों, यदि आपको बैड कोलेस्ट्रॉल की समस्या है और आप हार्ट ब्लॉकेज से छुटकारा पाना चाहते हैं, तब भी आप सदाबहार के पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं। आपने क्या करना है, पांच पत्तों को लेकर रात भर एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह आपने उस पानी को भी पी लेना है और उन पत्तों की भी चटनी बनाकर खा लेनी है। और यदि आप ऐसा करेंगे, ना इससे सिर्फ कोलेस्ट्रॉल सही होगा, हार्ट ब्लॉकेज सही होगा, बल्कि आपको पेट का कभी कोई रोग नहीं होगा, आपको जोड़ों का दर्द नहीं होगा, घुटनों के दर्द की समस्या आपको नहीं होगी। ये आपके हर तरह के दर्द को हरने का काम करेगा। इसके साथ में दोस्तों, ये नुस्खा आपकी चेहरे की सुंदरता को बढ़ाएगा, आपके शरीर में रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाएगा। यदि आपके शरीर में रोगों से लड़ने की शक्ति अधिक होगी तब आपको कभी कोई भी बीमारी नहीं लगेगी, आप हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी आज से ही सदाबहार के पत्तों का प्रयोग शुरू कर दीजिए। यदि आप बिल्कुल स्वस्थ रहना चाहते हैं और अपने शरीर की हर तरह की बीमारी से बचे रहना चाहते हैं, अपने शरीर को निरोगी बनाए रखना चाहते हैं, तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।